आज हम लोग SSGD previous year map को solve करने वाले हैं आज जो हम लोग question solve करेंगे वो questions 22 forward 2019 के second shift में पूछा जा चुका है तो आज हम लोग question number 59 से solve करेंगे और इससे पहले का जो question है उसका link आपको description के नीचे मिल जाएगा तो चली देर ना करते हो questions को solve किया जाए और सारे questions को हम लोग बहुत तो दीकि question number 59 में जो दिया गया है इसमें बोल रहा है यदि 6 व्यक्ति 24 दिन में 36 एकड़ फसल की कटाई करते हैं तो 12 व्यक्ति 18 दिनों में कितने एकड़ फसल की कटाई करेंगे बहुत सिंपल सा question है और ये जो question है ये time and work chapter से लिया गया है तो दीकि ऐसे जब भी question मिलेग तो हम लोग को एक formula याद रखना है और time and work का mostly ज़्यादातर question हम लोग इसी formula से बनाएंगे जो कि हम बताने वाले हैं तो formula हो जाएगा mdh by work mdh एक formula का भी नाम होता है clear तो इसी से आपको formula भी याद हो जाएगा mdh by work is equal to mdh by work अब इधर क्या करिएगा इधर one लिख दीजिएगा और इधर two लिख दीजिएगा clear ये बनगी आपका formula clear m मतलब man d मतलब day h मतलब hour और w मतलब work अब देखते हैं इसमें क्या दिया गया है यदि 6 वेक्ति 24 दिन में ठीक है 36 एकर फसल की कटाई करते हैं तो 6 वेक्ति है तो man क ये जगा पे हम लोग क्या लिखेंगे 6 लिखेंगे और ये सब क्या है mdh है इसका मतलब बीच में कुछ ने मतलब multiply है तो multiply लिखेंगे day तो कितना day है तो 24 दिन है clear तो 24 लिखेंगे day के जगा पे अब hour तो hour कहीं दिया नहीं गया है और बोल रहा है 36 एकर फसल की कटाई करत फिर equal to है तो equal to देंगे अब बोल रहा है 12 वेकती तो man के जगा पे क्या लिखेंगे 12 लिखेंगे 18 दिन बोल रहा है तो day के जगा पे 18 लिखेंगे इसमें भी कहीं hour का बात नहीं हुआ है बोल रहा है कितने एकर फसल की कटाई करेंगे तो फसल बोला गया है तो यह man भी नह समाल लेंगे चलियर अब जो भी आक्स का भीली होगा वोग यह हम लोग का एंसर हो जाएगा इसको सॉल कर लेते हैं कि खुछ मुटिप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा 6 इंटु 24 इंटु इस इधर जाएगा तो cross multiply 36 into 12 into 18 अब x is equal to कितना हो जाएगा 36 into 12 into 18 और divide में यह चल जाएगा 6 into 24 तो अब देखिए कट जाएगा 6 का table में 6 बार में 6 का table में यह 4 बार में ठीक है 4 का table में यह 3 बार में 18 into 3 बचा तो x is equal to 3 into 18 करेंगे तो हो जाएगा 54 और यही हम लोग का answer हो जाएगा अब आगी question solve करते हैं Question number 60 देखिए यह जो question यह आपका simple interest chapter से लिया गया है और आप लोग को हर एक chapter का नाम इसलिए बता रहे हैं ताकि जो आने वाला next exam है उसके लिए आप लोग इस chapter को cover कर सके तो देखिए इसमें दिया गया है कितने परती सत परती वर्स की साधरन ब्याज की दर पर अठारा सो रुपिया की रासी 10 वर्स में 27 सो रुपिया हो जाएगी क्लियर है तो इसको हम लोग पहले basic तरीके से बनाएंगे फिर इसका short trick देखेंगे तो देखिए कितने परती सत परती वर्स की साधरन ब्याज की दर पर तो दर हम लोग को पता नहीं है तो दर को हम लोग आर लिखते हैं rate यह हम लोग को find करना है पर अठारा सो रुप्या की रासी तो रासी है इसका मतलब यह क्या है अठारा सो जो है यह मुलधन है मुलधन को हम लोग पी लिखते है प्रिंसिपल की रासी दस वर्स में इतना हो जाएगा time है दस वर्स और कुछ भी हो जाएगा जब भी लिखावा रहे clear तो हम लोग amount मानेंगे clear है तो बहुत को तो confusion रहता है कि amount कोनबला है और कोनबला मुलधन है तो जब भी हो जाए जिसके साथ लिखावा रहेगा clear यह बढ़ करके हो जाए दोनों में से कुछ भी लिखा रहे है तो वह हम इसके साथ लिखावा है हो जाएगा तो क्या हो जाएगा हम लोग का amount कितना है 2700 क्लियर हम बेसिक तरीका बता रहे है फिर इसका ठीक भी बताएंगे तो हम लोग को rate find करना है तो हम लोग को पता है क्या पता है कि a is equal to हो जाता है clear या फिर ऐस से समझेए si is equal to हो जाता है a minus p clear तो si is नहीं हम लोग find कर लेंगे a कितना है 2700 है minus p कितना है तो 1800 है इसे इसको घटा देंगे तो कितना हो जाएगा 900 हो जाएगा 900 हम लोग का si निकल क्या आगिया अब हम लोग si का formula में लगा देंगे तो हम लोग का answer आ जाएगा तो देखिए अब si का formula लगा यह तो si is equal to क P upon 100, तो ऐसा हम लोग का 900 आया, into P हम लोग का 800 है, क्लियर है, into नहीं equal to है, शॉरी, यहाप एक्वल टो कितना, P 1800, rate हम लोग को find करना है, और time हम लोग का 10 दिया गिया है, divide 100, अब इसको solve करेंगे, तो इस कूस पार ले जाएए, तो 900 into 100 हो जाएगा, और यह नीचे आजाएगा तो 1800 और ये 10 भी नीचे आ जाएगा इस एकुल to R तो हम लोग R निकल के आ जाएगा तो देखिए 900 का टेबल में 2 बार में कट जाएगा क्लियर 0 से 0 कट जाएगा 2 का टेबल में ये 5 बार में तो rate हम लोग के कितना निकला 5 तो R is equal to 5% परती वर्ष क्लियर ये इसका basic तरीका था अब इसका हम लोग trick भी देख लेते हैं तो देखिए इसका short trick से कैसे solve गर सकते हैं तो यहाँ पर 1800 रूप्या मूलधन है और ये हो गया 2700 तो कितना बढ़ा क्लियर 1800 जो है 2700 हो गया तो कितना बढ़ा इसको घटा दीजिए 2700 से 800 को घटाएंगे तो कितना होगा 900 तो 900 जो बढ़ा ये क्या बढ़ा होगा तो interest ही न दिया होगा तो 900 interest मिला कितना? 1800 रूप्या से इसको बस percent में change कर देना है तो percent में change करने के लिए 100 से multiply तो 200 कट जाएगा 9 का टेबल में 2 बार में 2 का टेबल में ये 50 बार में तो 50 percent आया हम लोग का लेकिन ये परती वर्स नहीं आया ये कब का आया? ये 10 वर्स का आया अब देखिए 10 साल में 50 percent तो एक साल में हम लोग को निकालना पड़ता रेट तो 10 साल में अगर 50 percent है तो एक साल में कितना हो जाएगा 50 को 10 से divide कर दीजिए तो एक साल का निकल के आ जाएगा 5 percent परती वर्स ये हम लोग का answer हो जाएगा तो ऐसे भी question को solve कर सकते हैं अब आगे question solve करते हैं question number 61 देखिए इसमें परतीसत फाइन करने बोला गया है यहाँ पर एक word दिया गया है ठीक है इस सब्द में आई अक्षर के होने की परतीसत क्या है बहुत ही simple सा question है तो कितना इसमें सब्द है उसको हमको देखना है तो कितना सब्द है इसको count करिए तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस तो टोटल 10 है तो टोटल को हम लोग नीचे में लिखते हैं हमें सा भिन्न के रूप में इसको लिखना है तो टोटल 10 हुआ तो 10 को हम लोग नीचे लिखेंगे और आई अक्षर होने का परतीसत तो आई अक्षर इसमें के गो है उसमें देखेंगे ठीक है तो आई कितना है एगो है यहाँ यहाँ पर एगो यहाँ पर दो गो है तो दो हो गिया किलियर है तो 10 में से दो गो है यह तो भिन्न बन गिया लेकिन हमको चाहिए % में, तो भिन को % में convert करने के लिए 100 से multiply किया जाता है, तो 0 से 0 कट जाएगा, तो 2 into 10 हो जाएगा 20%, clear है, अब आगे question solve करते हैं, question number 62 देखिए, यह जो question है आपका LCM SCF चप्र से लिया गया है, तो यह LCM से दिया गया question clear है, तो बहुत ही simple सा question है, इसका भी हम लोग पहले basic तरीका देखेंगे, फिट trick से second में solve करेंगे, तो पहले basic तरीका देखिए, वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है, जिसे 27, 45, 30 से विभ clear, छोटी संख्या बोला जाएगा और सेस आएगा, इस दोनों को बात को mind में रखना है, जब भी छोटी संख्या और सेस बोला जाएगा, तो हम लोग को क्या करना है, इसका LCM निकालेंगे, किसका जो संख्या दिया गया है, 27, 45, 30 का, इसका LCM निकाल लीजिए, यह पहले basic तरीका बता रहे है, तो देखिए, तीनों जो है, तीन का पहड़ा में आ जाएगा, तो 39 जा 27, 3 से 15 बार में चल जाएगा, 3 10 जा 30, अब देखते हैं, 3 का table में फिर जाएगा, 3 3 जा 9, 3 5 जा 15, और 10 उतार देंगे, फिर निकालें, तो अब देखिए, 5 का table में जाएगा, 3 ह जाएगा, 5 जा 5, 5 2 जा 10, और ये नहीं जाएगा, तो इसको हमको क्या करना है, इसको multiply कर लीजिए, मतलब 3 into 3 into 5 into 3 into 2, इसको जब multiply करेंगे, हम लोग लिख के देटे हैं, 3 into 3 into 5 into 3 है, into 1 को लिखने का जरूद नहीं है, अब इसको जब हम लोग multiply करेंगे, इसको जब हम multiply कर देंगे, तो हम लोग का आज आएगा, 270, clear, और जितना भी successful बोला जाता है, clear, उसको add कर देते है, तो successful हम लोग का 5 बोला गया है, तो 5 इसमें add कर दीजिए, तो 275, clear, ये हम लोग answer हो जाएगा, बहुत ही basic सा concept था, अब इसका trick देख लेते है, बिना LCM निकाले हम लोग ये ऐसा question बोला जाएगा, छोटी सेंख्या और सेस बचेगा, जो सेस बच रहा है, वो option में से हम लोग को क्या करना है, minus करना है, clear, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, minus कर देंगे, तो 5 इसमें घटा देंगे, जो कितना हो जाएगा, 270, clear, 270 हो जाएगा, बस इतना ही लिखना है, और लिखना नहीं है, अब ये जो 27 है, क्या 27 से ये कट जाएगा, तो देखके पता चल जाएगा, कि कट जाएगा, clear, 45 से ये कटेगा, तो देखके नहीं पता चल रहा है, तो हम लोग को divide करना पड़ेगा, लेकिन divide भी नहीं करेंगे, इसको तोड़ दीजिए, इसको त कमझा रहे हैं, तो इसलिए हम थोड़ा लिख कर देते हैं, 27 से तो दिक्कत नहीं हुआ, clear, directly कर जाएगा, 27 in 10 बार में, 45 से दिक्कत अगर हो रहा है, इसको तोड़िए, तो देखे, 95 जा 35 होगा, 9 into 5 करेंगे, तो 35, ये दोनों से अगर ये divide लग गिया, तो इससे लग किलियर, तो देखे 5 से लगाने का ट्री की ये होता है, ये लास्ट में, अगर 0 और 5 रहे, तो 5 से लग जाएगा, तो ये लग जारहा है, 5 से, 9 से देखे लग रहा है, 9 3 0 27, clear, तो लग जा रहा है, दोनों से लग रहा है, इसका मतलब 45 से लग जाएगा, अब 30 से देखिए, तो 30 से 00 तो कर जाएगा 3927 कर जा रहा है तो इसका मतलब क्या हम लोग का option यही answer हो जाएगा जो सबसे लगे यह वाला घटाने के बाद जो सबसे भागा लगे वह हम लोग का answer लेकिन divide करके नहीं देखना है ऐसे करके हम लोग को mind में solve कर लेना है clear है अब आगे question solve करते है question number 63 देखिए यह जो question यह time and work chapter से ही लिया गिया है तो दो question आप लोग को देखने को मिल गया time and work chapter से तो इस chapter को जरूर को अबर कर लिजेगा आने वाला जो next exam है सिगर इस chapter से question रहेगा तो बहुत simple सा question पूछा गिया है रहीम और हरीस करमसा 15 दिनों और 10 दिनों में एक काम को पूरा कर सकते हैं तो जो बोला गया है उसको लिखिए रहीम जो है 15 दिन में कर सकता है और हरीस जो है यह 10 दिन में कर सकता है clear है यदि वे एक साथ काम करते हैं तो वे काम को, वे कितने दुनों में वही काम पूरा कर देंगे, अब एक साथ कर रहा है काम, तो जब भी एक साथ बोलेगा, clear, और दो जन काम करेगा, और एक साथ काम करेगा, तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों को multiply करेंगे, clear, और नीचे में एक साथ बोला गया है, तो एक सा टेबल में ये थिरी बार में तो 3 इंटू 2 कितना हो जाएगा 6 तो 6 हम लोग का एंसर हो जाएगा अब आगे question solve करते हैं question number 64 देखिए ये pie chart chapter से लिया गिया है बहुत ही simple सा question है इसमें दिया गिया है पहले question को पढ़ लिजी तालिका का उचित रूप से अध्यन करें तालिका मतलब यही चार्ट यही pie chart ठीक है और आकड़े की ब्याक्षा करके उतर दे तो आकड़ा यही सब जो data दिया गिया है numbers मे इसकी ब्याक्षा करना है मतलब इसके बारे में पढ़ना है और उत्तर देना है तो क्या दिया गिया है तालिका एक परिक्षा में चार अलग-अलग भिसियों में 5-7 रहे इधर और इधर अंक दरसारा है clear है तो इसके बारे में हम लोग को आगे question में दिया गिया है देखते है मतलब 50% और उससे ज़्यादा आंग कितने प्राप किया उसको हमको find करना है ठीक है और सभी भी सेयों में तो एक एक करके हम लोग देख लेते हैं पहले देख लेते हैं सभी भी सेयों में टोटल कितना नंबर है तो गनित में कितना है 1.500 है फिर रसाइन बिग्यान में 130 है बहते के बिग्यान में 120 है और जीब बिग्यान में 100 है तो सब को एड करेंगे जब हम लोग तो हम लोग कहा जाएगा 500 इसको एड करेंगे तो 500 तो टोटल 500 नंबर है किलियर, अब किसे ने 50% या उससे ज़्यादा लाया, यह हमको देखना है, तो 50% मतलब किया, इसका आधा 200 या फिर उससे ज़्यादा, किलियर, 50% मतलब कितना, 500 का आधा 200 या फिर उससे ज़्यादा, जो question में बोला गिया है, 50% और उससे अधिक अंक, तो देख लेते हरिसका, तो हरिस का जब हम लोग ये सब को add करेंगे clear, तो हम लोग को पता चल जाएगा कितना number ला रहा है, तो इस सब को हम लोग add करेंगे तो हम लोग का हो जाएगा 270 clear, तो देखिए इससे ज़्यादा है मतलब इससे ज़्यादा नहीं है, ये 50% कीतना होगा 8800 कि यह ज्यादा है मतलब यह तो लाया है 55 Cliffần t及 गते यह देखेंगे रमन कहुंत जब हम लोग calculate करेंगे इसका को जाएगा 235 जो की से कम है यह होगा उसके雨 होगा उसके बाद किया है उसके बाध राजेस धिक है तो इसको भी हम लोग add करेंगे जितना है 70, 60, 80 और 282 को add करेंगे तो राजिष का निकल के आ जाएगा हम लोग का 200,92 तो ये भी क्या है धाय 100 से जादा है 0.600 इसका 50% हो रहा है तो 0.200 है 0.200 से जादा है तो 50% से जादा हो रहा है तो ये भी हो जाएगा उसके बाद क्या है तो उसके बाद मनोज है और अजमत है तो मनोज और अजमत का हम लोग कैलकुलेट जब करेंगे तो मनोज का हम लोग का हो जाएगा 202 जो कि 50% से कम है 0.500 आना चाहिए ये कम से कम तो वो हाया नहीं तो ये इसका कम है question number 65 देखिए और ये जो question है ये आपका profit and loss चप्टर से लिया गिया है तो देखिए इस question को आपका second में solve करेंगे इसमें दिया गिया है एक सो संत्रे 400 रुपिया में खरीदे जाते हैं तो cost price दिया गिया है कितना? 117 है और इसको कितना? 400 रुपिया में खरीदे हैं ये cost price है 117 का 400 रुपिया और बोल रहा है 60 रुपिया परती दर्जन की दर से बेच दिया परती दर्जन मतलब क्या? 12 बेच रहा है 60 रुपिया में 60 रुपिया परती दर्जन मतलब 12 बेच रहा है 60 रुपिया में बेच रहा है यहांप बोला गिया है, किलियर है? सब्सक्राइब इससे इसको डिभाइड कर दीजिए, मतलब 400 को 100 से डिभाइड कर दीजिए, तो 2-0-2-0 कर जाएगा, तो एगो जो है, ठीक है, हम लोग कितना में खरीदे, 4 रुपया में खरीदे, क्लियर है, अब वो क्या कर रहा है, बेच रहा है, 60 रुपया परती दर्जन के दर से बेच सेलिंग प्राइस है, कितना, 60 रुपया परती दर्जन, तो परती दर्जन मतलब कितना, 12 गोगो क्या कर रहा है, बेच रहा है, सेलिंग प्राइस मतलब बेच रहा है, कितना में बेच रहा है, तो 60 रुपया में बेच रहा है, तो एगो कितना में खरीदे, और एगो कितना म पाँच रूपिया में तो जाईर से बात है प्रॉफिट हो रहा है चार रूपिया में खड़िदे हैं पाँच रूपिया में बेच रहा है तो एक रूपिया का प्रॉफिट हो रहा है किलियर कितना से तो चार रूपिया से प्रॉफिट कैसे निकाले इसे इसको माइनस कर दि का 25 बार में तो हम लोग का एंसर क्या हो जाएगा 25 परसेंट और 25 परसेंट क्या प्रॉफिट अब आगे कुश्चन सॉल्व करते हैं कुश्चन नंबर 66 देखिए यह जो कुश्चन ने आपका एवरेज चप्टर से लिया गिया है तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग बहुत ही सीम्पल था ट्रीक है इसमें दिया गिया है पहले कुश्चन को परिए एक बल्लेवाज अपनी बारवी पारी में 60 र देखिए और वस अम लोग कितना मानेंगेenga क्ल योग्त्पल निकाल के लिए अब क्या उरा है एक बल्लेवाज बारवी पारिमी 60 रन बनाता है, तो उसका क्या होता है, औससात रन 2 बढ़ जाता है तो फिरोने विरे पारिमी सहाइग 계 York क्या होता है, तो ऑसत क्या हो रहा है, तो 2 बढ़स प्लस 2 हो जाएगा ऑसत, कितना पारिमी 12 पारिमी अगर ये 60 रन नहीं बनाता तो वस्त उतना का उतना ही रह जाता ये 60 रन बनाया तब इसके कारण क्या हुआ उसका वस्त रन बढ़ गिया क्लियर है तो इसका वस्त हो गिया X प्लस 2 और बारोई पारी में बनाया तो मल्टिप्लाइ कर देंगे तो हम लोग के योगफल निकल के आ जाएगा तो मल्टिप्लाइ करिए तो इससे इसको मल्टिप्लाइ करें कितना हो जाएगा 12 बैक्स फिर इससे दोनों को मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा तो प्लस है तो प्लस 12 पूजा 24 क्लियर है अभी दोनों को हम लोग एक साथ लिग देते हैं देखे कैसे लिखना है ऐसे करके लिख दीजिए गई 11 एकस लिखना है और इसको एक साइड में लिखेगा 12 एकस प्लस 24 अब देखे क्या करना है अब बारवी पारी में इसने 60 रन बनाया इसके करण इसका क्या हुआ साथ रन बनाया जिसके कारण उसका उसका उसत बढ़ा है अगर यह साथ रन नहीं बनाता तो उसत बरावर रहता है तो साथ रन यह बनाया जब भी ऐसा दिया जाएगा यह साथ बनाया तो हम लोग बरावर करने के लिए इधर साथ पलस करेंगे बना रहा यह लेकिन बराव करने के लिए इधर साथ करेंगे यह हम लोगा equation बने गया clear पहले equation को solve करते हैं तो एक्स का value निकल के आ जाएगा 11x इसको इधर लाएंगे तो minus 12x is equal to 24 है इधर और इधर यह जाएगा तो minus में हो जाएगा 60 कितना होगा minus x is equal to minus 36 minus minus कट जाएगा तो x का value हम लोग आगे का जो बचावा कुछ question से हम लोग next part में solve करेंगे तो जिसको भी यह वीडियो अच्छा लगा वीडियो को like करें share करें और चैनल को subscribe करके जरूर रखें ताकि next part हम जब upload करें आप लोगों तक notification पहुच तके thanks for watching